शानदार जिंदगी जीने के दो तरीके हैं, जो पसंद है उसे हासिल करो और नहीं तो जो हासिल है उसे ही पसंद कर लीजिए। और यही कर्क राशि वाले लोगों के लिए सफलता का सितंबर महीने में गुरु मंत्र बन जाएगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं कर्क राशि सितंबर राशिफल। इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय साथियों, आज के कार्यक्रम में बहुत कुछ स्पेशल है आपके लिए। सबसे पहले हम बात करेंगे कब और कौन से प्लेनेट बदल रहे हैं। उसके बाद हम बात करेंगे उस अलर्ट रहने वाले डेट की जिस टाइम चंद्रमा आपको डिस्टर्ब करते हैं। उसके बाद कुछ ऐसी ऑस्पिशियस डेट्स जिसमें कुछ विशेष राजयोग बन रहे हैं। फिर हम बात करेंगे Business & Wealth की, Job & Profession की। उसके बाद September Good Indication. फिर बात करेंगे Family लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की, Student Learner की, सेहत और ट्रैवल की, और अंत में वो खास उपाय जो कर्क राशि वाले लोगों के लिए सितंबर महीने को यादगार और शानदार बना देंगे। शुरुआत करते हैं ग्रहों के परिवर्तन से। 5 सितंबर से मंगल कन्या राशि में जाएंगे और 5 सितंबर को ही शुक्र तुला राशि में जाएंगे। 14 सितंबर से गुरु मकर राशि में रहेंगे और 16 सितंबर से सूर्य कन्या राशि में जाएंगे, जो नीचा रोही हो जाएंगे। 22 सितंबर से बुध तुला राशि में रहेंगे। प्रिय साथियों, आप हो या मैं हूं, आम है या खास है, महीने में आपने नोटिस किया होगा 2-3 दिन बहुत निराशावादी होते हैं। किसी की याद सताती है, टेंशन डिप्रेशन होता है, कोई काम समय पर नहीं होता है और हम इसमें ऐसे उलझ जाते हैं कि कुछ भी अच्छा नजर नहीं आता है। वो डेट्स मैं आपको एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि आप उन दिनों में अपना और अपनों का ख्याल रख सकें। इसी कड़ी में 1, 2, 28 और 29 सितंबर को बारहवें रहेंगे चंद्रमा, 10 और 11 सितंबर को चौथे और 19, 20 सितंबर को रहेंगे आठवें। थोड़ा ख्याल रखिएगा। अब बात करते हैं शुभ तारीखों की। 5 सितंबर से मंथ एंड तक आपकी कुंडली में पंच महापुरुष योग में से एक मालव योग बनने वाला बहुत अच्छा रहेगा। 8 और 9 सितंबर को चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग, 16 से लेकर 22 सितंबर तक सूर्य बुध का बुधादित्य योग, 16, 17 और 18 सितंबर को ही गुरु चंद्रमा का गजकेसरी योग भी रहेगा और वहीं 22 सितंबर से मंथ एंड तक शुक्र बुध का लक्ष्मी नारायण योग भी रहेगा। तो आनंद लीजिए और इस आनंद में बड़ी तब्दीली करने जा रहे हैं 10 सितंबर से गणेश चतुर्थी से लेकर चतुर्दशी तक का 10 दिन का पर्व। 11 सितंबर ऋषि पंचमी है। इस दिन हम ऋषि और हमारे पितरों के ऋण से मुक्त हो सकते हैं। 14 सितंबर राधा अष्टमी है। 19 सितंबर अनंत चतुर्दशी और 20 सितंबर को श्राद्ध पक्ष प्रारंभ हो जाएंगे। प्रिय साथियों, अब राशिफल में बात करते हैं Business & Wealth की।
मार्केट स्टेबिलिटी में सुधार होगा, जो पिछले दो चार महीने में हम नहीं कर पाए। अपने फ्यूचर के प्लान को एक अज्ञात भय में हमने डाल दिया था। अब उस अननोन फियर को बाहर निकालिए और अपने अंदर पॉजिटिविटी लाइए, नई चीजों को शेयर करिए, इनोवेटिव आइडियाज को अप्लाई करिए, अपनी काबिलियत और अपने दमखम को दिखाइए। अपॉर्चुनिटीज मिलेगी तब आप मौका देखते ही चौका लगाइए। आपके कॉम्पिटिटर्स जो भी हमारे कई विरोधी होते हैं, उनकी सेल में कमी आ जाए तो आप खुश मत होइएगा। बस आपको लगातार अपने काम को करना है और इनकम को बढ़ाने के मौके जरूर मिलेंगे। अगर आप में Business में न्यू इक्विपमेंट आते हैं, नया कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, नया कोई एम्प्लॉय लाते हैं, तो आठ, नौ और बीस तारीख को यह काम करना शुभ रहेगा। मार्केटिंग टूल और वेल्थ डेवलपमेंट के लिहाज से सितंबर माह के पहले पंद्रह दिन बेहद खास होंगे। कुछ ऐसा करिए कि आप लगातार मेहनत करके कुछ स्पेशल कर सकें। सोलह, सत्रह, अठारह तारीख को व्यापार भाव से चंद्रमा शनि का विष दोष बन जाएगा, जिससे आपके द्वारा प्रोजेक्ट और Business डील लेते समय कुछ गलतियां और गलतफहमियां पैदा हो जाएगी। इसीलिए हर चीज को प्रोफेशनल तरीके से सोचिए, इमोशंस में आकर फैसला न लें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वाले लोगों के लिए एक खास लर्निंग वाला समय है, <clears throat> उसे समझते हुए ही आगे बढ़ें। इस महीने आपको कोशिश ये करनी है कि पंक्चुअलिटी, डिसिप्लिन और डेडिकेशन दिखाना है। यह महीना आपका ही बनेगा। बात करते हैं Job और Profession की। सितंबर की स्टार्टिंग में जॉब ओरिएंटेड पर्संस के लिए एग्जिस्ट, एग्जिस्टिंग जॉब ही बहुत कुछ बड़ा कर सकती है। इसलिए जॉब बदलने के बारे में सोचने के बजाय जॉब में ही कुछ बदलाव करें। अपने बॉस से सैलरी बढ़ाने के लिए, अच्छे ओहदे पर जाने के लिए, वेबिनार, सेमिनार, इनोवेटिव आइडियाज को अप्लाई करने के लिए आप जरूर उनसे प्रार्थना करें। <clears throat> सोलह से लेकर बाईस तारीख के बीच में आप बॉस से बात कर सकते हैं, आपके लिए शुभ रहेगा। अगर आप कोई नई जॉब की तलाश वाकई में कर ही रहे हैं और अनएम्प्लॉयड पर्सन जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट बेस या हो सकता है कि कोई टेम्परेरी जॉब आपको मिल जाए, मिल सकती है। सिर्फ सकारात्मक सोचिए, मजा आ जाएगा। चौदह और पंद्रह तारीख को चंद्रमा का दशम भाव से नवम पंचम राजयोग बनेगा, जिससे वर्क प्लेस पर अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकें, अच्छे रिलेशन बना सकें और अपने बॉस से आप अच्छी संबंध बना सकते हैं। इसके लिए आपके पिता, ग्रैंड पेरेंट्स, इनके पद चिन्हों पर चलना बहुत शुभ रहेगा। पिता का आशीर्वाद लेकर काम पर जाइए, मजा आ जाएगा। वर्किंग एनवायरनमेंट में एंजॉयमेंट के साथ, एंटरटेनमेंट के साथ अपनी पर्सनल लाइफ को प्रोफेशनल लाइफ में मत इन्वॉल्व करिए, वरना ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। जहां पर हैं उस जगह की बात करिए। यह महीना शानदार है। अब बात करते हैं September Good Indication की।
सपने में अगर आपको दिखे कि आप कहीं यात्रा कर रहे हैं और आपको हरे भरे प्राकृतिक नजारे दिखे तो समझ लें कि आपको शुभ संकेत अब मिलने वाला है। हरे भरे प्राकृतिक नजारों के साथ यदि पानी का कोई सोर्स दिख जाए तो समझ लें कि आप भी अब तरक्की करने जा रहे हैं, बदलाव अब सामने है। अब बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की। परिवार के लिहाज से देखा जाए तो शॉपिंग करना, शुभ और मांगलिक कार्यों की योजना बनाना, घर से जुड़ी हुई कुछ चीजों को खरीदना, परिवार के साथ शॉपिंग के लिए ट्रैवल भी करने का मौका मिलेगा। घर के बड़े और बुजुर्गों को आप सही राह वो आपको दिखा रहे हैं, आप उन्हें सम्मान दीजिए और हर काम से पहले उनकी सलाह जरूर लीजिए। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में बॉयफ्रेंड हो या गर्लफ्रेंड, कुछ इनसिक्योरिटी बढ़ रही है, कहीं ऐसा लगेगा मजा नहीं आ रहा है, कुछ और चाहिए। आप लॉयल रहिए, आप लायर मत बनिए, यह ध्यान रखना होगा। और आपको अगर कोई साथी नहीं मिल रहा है, आप सिंगल हैं, तो सोशल मीडिया के द्वारा आपके साथ छलावा हो सकता है, धोखा हो सकता है। बहुत सोच समझ के अपना साथी चुनिए। 16, 17 और 18 तारीख को व्यापार भाव में चंद्रमा शनि का विष दोष रहेगा, जिससे आपकी मुश्किलें बढ़ सकती है। कुछ दोस्त आपका साथ नहीं देंगे, आपको हर्ट कर सकते हैं, बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। किसी ओल्ड फ्रेंड के प्रति हेट ना रखें, क्योंकि हो सकता है मंथ मिड तक उसी की वजह से आपको कुछ धन लाभ मिल जाए। अब बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर्स की। स्टूडेंट के लिए यह महीना 60% पॉजिटिव और 40% जो है वो सिचुएशन को खराब कर सकता है, इसलिए आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। रीडिंग और राइटिंग स्किल में सुधार करिए, अपने बात करने के लहजे को, अपने कम्युनिकेशन स्किल को बेटर करिए, अपनी क्वालिटी, एबिलिटी, व्यूज, आइडियाज को और बेहतर करिए। अगर आप किसी एग्जाम या उसके लिए फॉर्म भर रहे हैं तो 8, 9, 16, 17 तारीख को भरें, सफलता ज्यादा मिलेगी। लर्नर्स को जो भी कुछ सीखना चाहते हैं, बढ़िया पढ़ाई के साथ एक्स्ट्रा एक्टिविटी पर ध्यान देने की जरूरत है, जिससे आपके रिजल्ट में, मार्क्स में जो है वो कहीं ना कहीं तब्दीली आ सके और बेटर हो सके। हायर एजुकेशन हो, पढ़ाई में चेंज करना हो, विदेश जाना हो या कुछ भी ऐसा करना चाहते हैं जो आपके दिल में है, जो अभी तक आप कर नहीं पाए हैं। सितंबर महीने में पितरों का आशीर्वाद और बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद से आपका ये काम सफल हो सकता है। बस पॉजिटिव रहिए। बात करते हैं सेहत और हमारी यात्राओं की। इस महीने 3 बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्रा संभव है। छठे भाव पाप कर्तरी दोष में है, जिसमें बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी में कमी आएगी।
थकान, अनिद्रा, बेचैनी, अज्ञात भय, ये नामक मानसिक बीमारी आपको हो सकती है। हेल्थ इज एवरीथिंग को अपनाकर आप फिजिकल और मेंटल एक्सरसाइज पर ध्यान दें, स्पोर्ट्स एक्टिविटी पर जरूर ध्यान दें, समस्याएं हल हो जाएगी। ट्रैवल करते समय कीमती सामान का जरूर ध्यान रखें, आपके कुछ चीजों के चोरी होने के खतरे बढ़ रहे हैं। हिल स्टेशन या स्पिरिचुअलिटी वाली जगह पर जाने का प्लान बनेगा, जो इंतजार अब खत्म होने वाला है। प्रिय कर्क राशि वाले दर्शकों, अब मैं कुछ विशेष उपाय बता रहा हूं जो यादगार और शानदार सितंबर को बना सकते हैं। चार सितंबर बच बारस पर गाय को उड़द की दाल से बनी कोई वस्तु या उड़द की दाल जरूर खिलाएं। दस सितंबर श्री गणेश चतुर्थी का पर्व शुरू हो रहा है। इस दिन लगातार अगले दस दिन तक ओम श्रीम श्वेतार्क देवाय नमः मंत्र का जाप ग्यारह मिनट तक करें। मोदक यानी लड्डू और थोड़ा सा मक्खन लगाकर भोग लगाएं, जिससे वर्ष भर घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य बना रहे। ग्यारह सितंबर ऋषि पंचमी पर किसी नदी या तालाब में जाकर स्नान करें। अगर ऐसा संभव न हो तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर लें। उसके बाद इस दिन पितरेश्वरों को पानी पिलाना, ऋषि ऋण से मुक्त होना जरूरी है, जिसे हम तर्पण भी कहते हैं। और इसके लिए पीतल की एक परात ले लीजिए, थाली या पात्र ले लीजिए, शुद्ध जल उसमें भर दें, उसमें थोड़े थोड़े से काले तिल और कच्चा दूध भी डालकर अपने सामने रख दें। तथा उसके बाद एक पास में खाली पात्र और रख दीजिए, परात, थाली, भगोना कुछ भी हो सकते हैं। तर्पण करते समय अपने दोनों हाथों के बीच में एक डाब, दर्भ या कुशा बोलते हैं, उसे रख दीजिए और उसके बाद जिस थाली में परात में पानी है उसे अंजलि बना दीजिए और दोनों हाथों के बीच में से तर्जनी अंगुली और अंगूठे के हाथ से राइट हैंड से पानी को दूसरे पात्र में गिरा दीजिए। उस वक्त आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जो अब जीवित नहीं है और त्रिपंताम कहते हुए अंजलि भर के जल छोड़ दीजिए। एक व्यक्ति के लिए तीन बार आपको जल छोड़ना है। मान लीजिए मैं अपने पिता के लिए कर रहा हूं तो मैं अंजलि भर के जल लूंगा, फिर कहूंगा मेरे पिताजी पंडित राधा कृष्ण श्रीमाली त्रिपंताम, ऐसा मैं तीन बार करूंगा तो उनको जल मिलेगा, उनको गति मिलेगी, उनको शांति मिलेगी और हमें आशीर्वाद मिलेगा। ऐसा ही आपको ऋषि के लिए भी करना चाहिए, इससे पितरेश्वरों का आशीर्वाद मिलता है। चौदह सितंबर राधा अष्टमी पर आपको गुड हेल्थ और वेल्थ के लिए प्रातःकाल स्नानादि कार्यों से निवृत्त होकर श्री राधा कृष्ण के चित्र पर, मूर्ति पर केसर मिश्रित दूध चढ़ाना चाहिए। इससे पारिवारिक खुशहाली बढ़ती है। उन्नीस सितंबर अनंत चतुर्दशी व्रत पर अगर घर में किसी प्रकार का निर्माण कार्य कोई हो रहा है, उसमें दिक्कत आ रही है, गाड़ी लेने में, सुख समृद्धि की चीजों को लेने में दिक्कत आ रही है, लंबे समय से आपको अपने मकना अपने मकान का सपना अधूरा नजर आ रहा है, तो आपको अनंत चतुर्दशी के दिन व्रत का संकल्प लेना चाहिए। भगवान की विधिवत पूजा अर्चना करें, भगवान विष्णु जी का ध्यान करें, मंत्र उपचार करें, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें और जब व्रत पूरा हो जाए शाम को तो किसी सुपात्र यानी अच्छे व्यक्ति को, ब्राह्मण देवता को भोजन करवाएं।
भोजन के भोजन में चावल के आटे की रोटी या पूरी जरूर बनाएं और कुछ न कुछ दान दक्षिणा दीजिए। 20 सितंबर श्राद्ध पक्ष प्रारंभ होंगे। बर्तन को पानी से भरकर उसमें चांदी का एक सिक्का डालकर घर या कार्यस्थल पर रख दीजिए पूर्व दिशा में। श्राद्ध समाप्त होने पर वह बर्तन और जल को तो तुलसी पौधे में या पेड़ पौधे में डाल दीजिए। वो बर्तन और दक्षिणा के साथ ब्राह्मण देव को दान कर दीजिए। प्रिय कर्क राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ, मस्त और व्यस्त रहकर इस महीने को गुजारिए। मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो एवरी फ्राइडे, सैटरडे और संडे को मैं टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा उपलब्ध रहता हूं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप दीपा जी, कुलदीप जी और शिव जी से अपना अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।